हाय गाइस, बेटा जो अभी आज लेक्चर जो कर रहे हैं ना बेटा, ये आप लोगों को आपकी एनसीईआरटी में क्वेश्चंस नहीं मिलेंगे, बट बोर्ड में पूछा गया है, डायरेक्ट चार मार्क क्वेश्चन पूछा गया है बेटा। सेवनटीन एटीन के मैथ्स पेपर जो था उसमें पूछा गया था बेटा। इसे बोला जाता है सिलेक्शन ऑफ टर्म्स, ठीक है। तो न्यू पेज पे आप हेडिंग दे दीजिए, क्या, सिलेक्शन ऑफ टर्म्स, ठीक है बेटा। इसमें क्या होता है ना, इसमें आपको दिया जाता है कि थ्री टर्म्स are in AP या फोर टर्म्स are in AP, ऐसा भी कोई दिया हुआ रहेगा, तो आप लोग को स्मार्टली वो टर्म्स सिलेक्ट करने पड़ते हैं। इसीलिए क्या बोलते हैं इसे, इसे बोलते हैं हम लोग सिलेक्शन ऑफ टर्म्स। तो देखिए अभी कोई लिखना नहीं है, अगर मान लो ऐसा दिया जाए कि three terms are in AP, तो बेटा वो तीन टर्म्स कौन से लेंगे हम लोग, हम लेंगे A minus D, A, A plus D. तो ये क्या हो रहा है, देखिए हमारा ए वन ये बन जाएगा, ये ए टू बन जाएगा, ये ए थ्री बन जाएगा, ठीक है। तो ऐसा क्यों कर रहे हैं बेटा, जब क्वेश्चन करेंगे तो आपको समझ में आएगा क्या फायदा होगा। उसके बिना नॉर्मल वाले से मैं करके दिखा होगा तब दिखा होगा कितना ज़्यादा समय वगैरह का डिफरेंस क्या आता है, वो सब कुछ चीज़ है। अभी आप मुझे भरोसा रखिए और ये चीज़ को ऐसा ध्यान रख लीजिए, ठीक है। अगर मुझे मान लो कभी कॉमन डिफरेंस इस एपी का निकालना रहेगा तो देखिए A two minus A one is equal to A minus of A minus D, खोलूंगा तो डी ही आने वाला है, ठीक है। चलो ठीक है। और यही चीज़ बेटा अगर मुझे दी जाए क्या, four terms are in AP, तो बेटा मैं चार टर्म्स क्या देखता हूं, ध्यान से देखिएगा, A minus three D, A minus D, A plus D और ए प्लस थ्री डी, ये चार टर्म्स बेटा मैं यूज करने वाला हूं, ठीक है। जिसमें मेरा A one, A two, A three, A four मैं आपको बताया तो क्या रहेगा, ये रहेगा मेरा ए वन, ये रहेगा मेरा ए टू, ये रहेगा मेरा ए थ्री और ये रहेगा बेटा मेरा ए फोर। कॉमन डिफरेंस यहाँ पर निकालूंगा ना A two minus A one करके, तो मेरा टू डी आने वाला है। बट आप ज़्यादा टेंशन मत लो बेटा इन चीज़ों का, आप सिर्फ ये याद रख लो, अगर आपको थ्री टर्म्स आए एपी बोले तो A minus D, A, A plus D, four terms होते हैं A minus three D, A minus D, A plus D, A plus three D लेंगे हम लोग। वैसे देखो आप लोगों का आता नहीं है, बट ये अगर फाइव टर्म्स अगर बोल दिया होता, अगर मान लो पूछने नहीं वाला है वो, बट ऐसे ही, तो आप ये ले लेना A minus two D, A minus D, A, A plus D और एक और क्या रहेगा ए प्लस टू डी। बेटा ये मेरे फाइव टर्म्स हो जाएंगे। सिक्स टर्म्स बोलता अगर वो, तो मैं करता A minus five D, A minus three D, A minus D, A plus D, A plus three D A plus five D. But luckily अपने को थ्री या फोर टर्म्स का ही पूछते हैं, उसके ऊपर ही अपन कॉन्सेंट्रेट करते हैं। तो ये थ्री या फोर का तो आप रट सकते हो सिंपल से। थ्री टर्म्स बोला तो A minus D, A, A plus D, four terms बोला तो A minus three D, A minus D, A plus D, A plus three D. अभी मुझे पता है आपको कुछ नहीं समझा होगा कि मैं क्या बोल रहा हूँ, क्यों ऐसा क्या करना है। बेटा आप कुछ नहीं, एक बार पॉज करके इतनी चीज़ को आप लिख लीजिए, फिर मैं आप लोगों को क्वेश्चन बताता हूँ, फिर मैं आपको पहले नॉर्मल तरीके से करके दिखाऊंगा, फिर ये वाला लेके आपको वैसे करके दिखाऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पे कर लो पॉज और एक बार इतने को कॉपी कर लो आप। चलिए अब आप लोग ये क्वेश्चन लिख लीजिए एक बार, सिर्फ क्वेश्चन को कॉपी करिएगा बेटा, आपको कुछ और नहीं करना है, मैं आपको बताऊंगा सब चीज़ें इसकी, ठीक है। पॉज करके क्वेश्चन कॉपी कर लीजिए। चलिए बेटा अब मैं ये क्वेश्चन को सॉल्व करके दिखा रहा हूँ आपको। मैं आपको दो तरीके से सॉल्व करके दिखाऊंगा, ठीक है। पहले मैं ये मान के चलता हूँ कि आपको सिलेक्शन ऑफ टर्म्स मैंने बताया नहीं, वैसा वाला सॉल्व करके देखते हैं, ठीक है। हमें क्या दिया गया, तीन टर्म्स एपी में, उनका सम ट्वेल्व है, तो मैंने मान लो तीन टर्म्स क्या है, ए, ए प्लस डी और ए प्लस टू डी है, ये तीन टर्म्स हैं। देखिए इनका सम कितना दिया गया मुझे, ट्वेल्व दिया गया, तो three A plus three D equals to twelve, three common निकाला, A plus D equals to twelve, तो बेसिकली ए प्लस डी की वैल्यू कितनी आ गई, फोर आ गई बेटा। तो या मैं यहाँ से ए की वैल्यू निकाल लूँ या डी की वैल्यू निकाल लूँ, तो मान लो ए की वैल्यू निकाला फोर माइनस डी, ये पहली इक्वेशन बन गई। अब सेकंड क्या, sum of their squares is fifty six, तो सर ये ए का square plus A plus D का square plus A plus two D का स्क्वायर इक्वल टू फिफ्टी सिक्स दिया हुआ है। तो देखिए अब ए की जगह फोर माइनस डी डाल दूँ अभी, फोर माइनस डी का square plus four minus D plus D का square plus four minus D plus two D का स्क्वायर फिफ्टी सिक्स। अब देखिए ये देखिए प्लस डी माइनस डी तो कट गया, फोर माइनस डी का स्क्वायर ऐसा sixteen minus eight D plus D square plus four का स्क्वायर मतलब सिक्सटीन, और ये यहाँ पे फोर माइनस, देखिए फोर माइनस डी का, ये सही है, four minus D plus two D, four plus D का होल स्क्वायर होने वाला है बेटा, तो क्या बन जाएगा sixteen plus eight D plus D square is equal to fifty six होगा बेटा, ठीक है। अब पूरा ब्रैकेट ब्रैकेट खोला तो ये सिक्सटीन, ये सिक्सटीन, ये सिक्सटीन ऐड हो गया, फोर्टी एट, ये minus eight D plus eight D cut गया, plus two D square equal to fifty six हो रहा है बेटा मेरा। तो टू डी स्क्वायर की वैल्यू एट हो रही है मेरी, ये वहाँ पे गया तो, तो डी स्क्वायर की वैल्यू फोर। फट से बोलो डी की वैल्यू क्या होगी, टू नहीं बेटा, प्लस या माइनस टू, तो इम्प्लाइज डी की वैल्यू टू भी हो सकती थी या फिर माइनस टू भी हो सकती थी। अब देखो अगर मेरा डी की वैल्यू टू है तो मेरे ए की वैल्यू कितनी आ रही है, देखिए ए कहता है फोर माइनस डी था तो वो टू बन जाएगा, तो मेरा ए पी कहता है A, A plus D, A plus two D, और ये देखो अगर मेरे डी की वैल्यू माइनस टू है तो मेरे ए की वैल्यू कितनी बन रही है, देखिए ए क्या था फोर माइनस डी तो फोर माइनस माइनस टू मतलब ए की वैल्यू सिक्स बन जाएगी, तो मेरा ए पी क्या बन जाएगा A, A plus of minus two A plus of minus two, देखिए कैसा हो रहा है ये, ये देखिए ये भी कैसे किया, ये भी कैसे किया, मैं बता दूंगा आप लोगों को एक बार होती है, ये, ये टू हो जाएगा। देखिए ये कैसे लाया था मैं, ये A, A plus D, A plus two D था ना बेटा, तो ए की वैल्यू और डी की वैल्यू सब्सटीट्यूट किया था, वहाँ से आया था। वैसे ये भी तो वही था, ए, ए प्लस डी और ए प्लस टू डी, ये भी वैसे ही लाया था बेटा मैंने। कैसे कि देखो ये ए की वैल्यू सिक्स डाला है और डी की वैल्यू माइनस टू डाला है, उससे ही मैंने सॉल्व करके लाया था। तो देखो आपके दो आंसर्स आ गए, वो तीन जो नंबर है एपी में वो टू फोर सिक्स हो सकते हैं या सिक्स फोर टू हो सकते हैं। देखा जाए तो ये आंसर में कोई बुराई नहीं है बेटा, ठीक है, कोई आंसर में कोई गलती नहीं है, फट से हो भी गया है, थोड़ी सी कैलकुलेशन करनी पड़ी, ठीक है। अब मैं आप लोगों को सिलेक्शन ऑफ टर्म्स बताता हूँ, देखो सिलेक्शन ऑफ टर्म्स से फ़ायदा क्या हो जाता है, ठीक है। पहले एक बार हटा देता हूँ मैं, मैं बिल्कुल नहीं बोल रहा हूँ कि ये गलत है बेटा, ये आंसर बिल्कुल सही है, सिर्फ थोड़ा ज़्यादा मेहनत वाला है। अब देखो अगर मैं सिलेक्शन ऑफ टर्म्स से करता हूँ, देखो कंपेरेटिवली मेरी फास्ट आती है सोल्यूशन। देखिए मैं मेरे तीन टर्म्स क्या मानता था एपी के, मैं बोलता था A minus D A, A plus D बोलता था, let the three terms in AP be A minus D A, A plus D, ठीक है सर। अब देखिए मेरा फर्स्ट क्या है, इनका सम कितना दिया हुआ है, ट्वेल्व दिया हुआ है, ये माइनस डी प्लस डी कटा three A equals to twelve, मेरे ए की वैल्यू कितनी आ गई बच्चा, डायरेक्टली फोर आ गई, चलो ठीक है। अब ये फोर आ गई है, अब इनका स्क्वायर यानी ए माइनस डी का स्क्वायर प्लस ए का square plus A plus D का स्क्वायर की वैल्यू कितनी, फिफ्टी सिक्स दी हुई है। अब ए की वैल्यू कितनी मुझे पता है, फोर है, तो फोर माइनस डी का स्क्वायर प्लस फोर का square plus four plus D का square equal to fifty six. खोलूंगा तो sixteen minus eight D plus D square plus sixteen plus sixteen plus eight D plus D square equal to fifty six. देखिए plus eight D minus eight D कटेगा, देखो forty eight plus two D square equal to fifty six, two D square equal to eight, तो D square equal to four, तो डी की वैल्यू टू या फिर माइनस टू, ठीक है। अब अगर मान लो इफ डी की वैल्यू मेरी टू आती है तो मेरा ए पी क्या है, ए की वैल्यू तो फोर है, तो मेरा ए पी बन जाएगा, देखिए A minus D A, A plus D था, मतलब फोर माइनस टू फोर, और ये फोर प्लस टू हो जाएगा बेटा, तो वैसे ये टू फोर और सिक्स मेरा ए पी ये बन जाएगा। और फिर D is equal to minus two है तो A minus D A, A plus D में कितना जाएगा, four minus of minus two, D की जगह पे बस माइनस टू डाल रहा हूँ, ठीक है ना, कॉमा फोर और जाएगा फोर प्लस ऑफ माइनस टू तो जाएगा सिक्स फोर टू।
देखिए आप खुद बताइए किसमें कैलकुलेशन वगैरह आसान पड़ी। देखो यहाँ पे आपको दो इक्वेशन जैसे नहीं, एक इक्वेशन जैसे में कन्वर्ट हो गया था, क्यों? बेटा एक ही डायरेक्टली वैल्यू आ गई थी इसके लिए, समझा आपको? तो बेटा ये क्वेश्चन में क्या है, तीन टर्म्स दिए हुए एपी में, वो तीनों टर्म्स का सम बारह दिया हुआ है, क्योंकि तीन टर्म्स है इसलिए ए माइनस डी, ए और ए प्लस डी लिया था मैंने। अब दिया गया इनके स्क्वायर का सम हमें फिफ्टी सिक्स है, तो ए माइनस डी का स्क्वायर प्लस ए का स्क्वायर प्लस ए प्लस डी का स्क्वायर इक्वल टू फिफ्टी सिक्स। ए की वैल्यू जो पता थी वो डाल दिया मैंने, मेरे लिए ईजी हो गया, समझा? चलो बेटा एक क्वेश्चन कर लो फट से, ये तीन से चार मार्क का आता है बेटा, ठीक है? पॉज करो, फट से वाला क्वेश्चन सॉल्व कर लो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिखा रहा हूं आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, sum of three numbers in AP is minus three and the product is eight. ठीक है सर, जैसा पिछला किया था वही A minus D A, A plus D ले लेना, उसे सॉल्व करने की कोशिश एक बार खुद से करो, ठीक है ना। डी के देखना, अगर डी स्क्वायर इक्वल टू मान लो कुछ वन आता है, मान लो मुझे पता नहीं है, तो डी की वैल्यू प्लस माइनस वन होगी, वो चीज़ ध्यान रखिएगा, ठीक है। पॉज करो और इसको सॉल्व कर लो एक बार खुद से। चलिए अब मैं सोल्यूशन बताता हूँ। कौन से तीन टर्म्स है, तो A minus D, A, A plus D, let the three terms be A minus D, A, A plus D. इनका सम कितना दिया हुआ है मुझे, माइनस थ्री दिया हुआ है, ठीक है, प्लस डी माइनस डी कटा, three A equal to minus three, तो ए की वैल्यू माइनस वन हो चुकी है, ठीक है। अब इनका प्रोडक्ट मुझे कितना दिया गया है बेटा, इनका प्रोडक्ट मुझे दिया गया है एट, तो sir A minus D into A into A plus D is equals to eight दिया हुआ है। तो देखिए minus one minus D into minus one into minus one plus D is equal to eight है बेटा। देखिए पहले तो ये दोनों को मल्टीप्लाई कर लिए तो ये माइनस साइन ही हट गई मेरी, तो one plus D into minus one plus D is equal to eight. आप चाहो तो इसको D plus one into D minus one लिख सकते हो ना, तो देखिए D square minus one equal to eight, D square की वैल्यू नाइन हो गई, तो डी की वैल्यू या तो थ्री हो गई या फिर माइनस थ्री हो गई। अब मान लीजिए अगर डी की वैल्यू थ्री है, अगर डी की वैल्यू थ्री है तो मेरे टर्म्स क्या कहते हैं, A minus D, A, A plus D थे, यानी क्या हो गया minus one minus three minus one और माइनस वन प्लस थ्री, तो basically minus four minus one और टू हो गए बेटा मेरे तीनों टर्म्स, ठीक है। ये देखिए ये ए पी में आ गया मेरा, और वही अगर मेरा डी की वैल्यू माइनस थ्री थी तो देखिए A minus D, A, A plus D जो थे, तो minus one minus of minus three comma minus one और minus one plus of minus three, तो देखिए ये हो जाएगा टू माइनस वन और ये हो जाएगा माइनस फोर। तो बेटा ये दोनों सेट ऑफ आंसर हो गए, या तो ये मेरे तीन टर्म्स हो सकते हो वाले, या तो ये तीन टर्म हो सकते हैं। अगर कोई बच्चा सोचा है सर हमेशा ऐसा उल्टा वाला ही रहेगा क्या, जरूरी नहीं है बेटा, अपन आगे और क्वेश्चन देखेंगे जहाँ पे उल्टा वाला ही रहेगा, जरूरी नहीं है, एक ही सेट ऑफ आंसर भी रह सकता है, ठीक है। तो बेटा जिनका आंसर नहीं आया था वो लोग प्लीज इस क्वेश्चन को पॉज करके एक बार ढंग से सॉल्व कर लीजिए।
चलिए दो और क्वेश्चन है, देख लेते हैं। अब वो फोर टर्म वाले, देखिए divide 32 into four parts which are in AP such that ratio of product, uh, ratio of product, ratio of product of extremes to product of mean is seven is to fifteen. देखिए बेसिकली क्या है, आपको समझाता हूँ। आपको ये जो 32 है इसको चार भाग में काटना है, यानी मान लीजिए ए बी सी डी, कुछ रैंडम बता रहा हूँ मैं, ये चारों टर्म्स ए पी में, ठीक है। तो प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम्स यानी ए इंटू डी से रेशियो प्रोडक्ट ऑफ मीन्स यानी बीच वाले B into C is seven is to fifteen ये रहेगा। और क्योंकि ये 32 से कट के इन चार भाग में आए हैं तो बेटा ये चीज़ समझ लीजिए उन चारों का सम 32 है, ये बोलने का दूसरा तरीका था, ठीक है। तो बेटा एक काम करो, क्वेश्चन को एक बार खुद से ट्राई करो, सिर्फ हिंट दे रहा हूँ, A minus three D, A minus D, A plus D और ए प्लस थ्री डी लेना, ठीक है। सम निकालना, आपको इसके थ्रू ए की वैल्यू मिल जाएगी, फिर वो जो प्रोडक्ट प्रोडक्ट वाला जो दिया है उसने रूल वो लगाना, आपका आंसर आना शुरू हो जाएगा, ठीक है। एक बार इसको पॉज करो और खुद से ट्राई करने की कोशिश करो बेटा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। चलिए फोर टर्म्स कौन से कौन से हो जाएंगे, लिखना पड़ेगा, let the four terms in the A P be A minus three D, A minus D, A plus D and A plus three D, ठीक है। ये मेरे चार टर्म्स हो चुके हैं, ठीक है। पहला क्या दिया हुआ है, इनका सम 32 रहेगा, ठीक है सर। तो A minus three D plus A minus D plus A plus D plus A plus three D equal to thirty two. ये थ्री डी थ्री डी कटा, ये माइनस डी प्लस डी कट गया, तो four A equal to thirty two, तो ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एट हो जाएगी। जैसे ही ए की वैल्यू एट हो गई बेटा, अब देखो अब मुझे क्या दिया है, ratio of product of extremes यानी A minus three D into A plus three D का प्रोडक्ट अपॉन ये मीन का है A minus D into A plus D, इसका रेशियो कितना दिया है सेवन अपॉन फिफ्टीन मुझे दिया गया, ठीक है। ए की वैल्यू कितनी थी, एट थी, तो eight minus three D into eight plus three D upon eight minus D into eight plus D into seven by fifteen. तो देखिए eight minus three D into eight plus three D है, तो simply sixty four minus nine D square, और वैसे यहाँ पे sixty four minus D square equal to seven by fifteen होगा। क्रॉस मल्टीप्लाई किया बेटा मैंने, तो देखिए sixty four minus nine D square into fifteen is equal to seven into sixty four minus D square, ठीक है। अब मेरा ओवरऑल कैलकुलेशन अच्छा नहीं है, twenty plus two thirty two, twenty, हाँ थर्टी टू, ये हो जाएगा फोर, ये हो जाएगा six, zero six nine, nine sixty minus one thirty five D square equal to seventy seven into sixty four, sixty four seven twenty eight plus two thirty five forty two forty four, four forty eight, minus seven D square. अब बेटा मैंने इधर उधर किया इन चीज़ों को, तो देखिए nine sixty minus four forty eight is equal to minus seven D square plus one thirty five D square. तो देखिए nine sixty minus four forty eight, ये टू वन फाइव, पाँच सौ बारह is equals to one twenty eight D square. तो बेटा डी स्क्वायर की वैल्यू हो जाएगी फोर, तो डी की वैल्यू हो जाएगी या तो टू या तो माइनस टू। देखो ये आ गया। अब जैसे ये हो गया, अब देखो आपके if D equals to two, तो आपके चार टर्म्स क्या होता है, A minus three D, A minus D, A plus D और एक और कहता है ए प्लस थ्री डी था बेटा। अब देखो मैंने वैल्यूज डालना शुरू किया, ए की वैल्यू कितनी थी बच्चा, एट थी, तो eight minus three into two comma eight minus two, eight plus two और ये eight plus three into two, तो बेसिकली टू सिक्स टेन और कितना सिक्स, फोर्टीन आ रहा है बेटा। ये मेरे चार टर्म्स आ गए और यही अगर मेरा d की वैल्यू माइनस टू होती थी अगर मान लो, तो मेरे टर्म्स हुए थे A minus three D, A minus D, A plus D और एक और होता है ए प्लस थ्री डी। तो देखिए eight minus three into minus two एक पहला टर्म ये होता, eight minus of minus two दूसरा होता, ये sorry eight plus of minus two और एक और आता है eight plus three into minus two. तो बेटा उससे ये फोर्टीन आता, ये टेन आता, ये सिक्स आता और ये टू आ जाता। तो आपके ये दो पॉसिबल आंसर्स हो जाते थे। देखो बेटा अब ये है चार मार्क क्वेश्चन, ठीक है। I think I am not sure ये बोर्ड्स में यही वाला आया था, कोई और आया था। अब बेटा जिन बच्चों ने A, A plus D, A plus two D, A plus three D से किया था उनका भी आंसर आया था, बट बेटा उनको बहुत समय लग गया था। अगर आप लोगों को लग रहा है नहीं समय उससे ही करना है तो एक बार बेटा इसी जगह उससे करके देखना, आपको बहुत समय लगने वाला है बेटा, ठीक है। जिन बच्चों का पहले ही बारी में ये आंसर आ गया था कॉन्ग्रेचुलेशन, जिनका नहीं आया था तो जो चीज़ नहीं समझी थी I hope आपको समझ गई अभी। तो एक बार पॉज करो इस चीज़ को, एक बार इसको सॉल्व कर लो, फिर इसके बाद अपन लोग लास्ट क्वेश्चन आज का देखते हैं। चलिए ठीक है sir. Find four numbers in AP whose sum is 80 and in which the greatest number is 4 times the least number. Simple question है वाला, फोर टर्म्स है a minus three D, a minus D, a plus D और ए प्लस थ्री डी लेके आप लोग बस सॉल्व कर लीजिए, ठीक है। चलिए देखते हैं हम लोग। Let the four terms in AP be a minus three D, a minus D, a plus D और ए प्लस थ्री डी। अब इनका सम कितना दिया है, एट्टी दिया गया है, तो a minus three D plus a minus D plus a plus D plus A plus three D is equal to eighty. देखिए टक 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 कटा, four A equal to eighty, तो ए की वैल्यू कितनी हो गई, ट्वेंटी हो गई। चलो ठीक है, अब क्या दिया हुआ है, द ग्रेटेस्ट नंबर, मैं मान के चलता हूँ ये वाला मेरा ग्रेटेस्ट नंबर है। चलो ठीक है, the greatest number is four times the least number. चलो ठीक है सर, देखिए द ग्रेटेस्ट नंबर है ना मेरा अगर ए प्लस थ्री डी, देखिए वैसे आपको मैं समझाता हूँ, आपका ग्रेटेस्ट नंबर या तो ये रह सकता है या तो ये रह सकता है, दोनों में से एक ही नंबर ग्रेटेस्ट नंबर रहेगा। तो ऐसा क्यों? आप खुद सोचना, अगर आपका इंक्रीजिंग एपी है तो लास्ट वाला नंबर सबसे ग्रेटेस्ट रहेगा, या डिक्रीजिंग एपी है तो सबसे पहला वाला नंबर ग्रेटेस्ट रहेगा। तो मेरे को पहले लिखना पड़ेगा let A plus three D be the greatest number. ठीक है, तो अगर ए प्लस थ्री डी मेरा ग्रेटेस्ट नंबर है, देखिए the greatest number is four times the least number, तो least number A minus three D हो जाएगा मेरा। ए की वैल्यू ट्वेंटी डाल दिया तो twenty plus three D is equal to four into twenty minus three D. खोल पील किया मैंने sir, twenty plus three D is equal to eighty minus twelve D, इसको इधर उधर किया तो sixty is equal to fifteen D, तो डी की वैल्यू कितनी आ गई मेरी, फोर आ गई है। तो इम्प्लाइज मेरा ए पी क्या बन चुका है, A minus three D, A minus D, A plus D और ए प्लस थ्री डी था। ठीक है, तो देखिए ए की वैल्यू कितनी है, ट्वेंटी थी, डी की वैल्यू कितनी है, फोर है, तो बेटा ये हो जाएगा eight, twenty minus twelve eight, twenty minus कहते हैं फोर हो जाएगा कितना, सिक्सटीन, ट्वेंटी प्लस फोर हो जाएगा ट्वेंटी फोर और ये हो जाएगा थर्टी टू। ठीक है, आपका एक ये एपी आ सकता था, या फिर अगर मान लीजिए नहीं नहीं सर मेरा ग्रेटेस्ट नंबर तो ये वाला है ए माइनस थ्री डी, ये मेरा ग्रेटेस्ट नंबर है। ठीक है, तो आपको लिखना पड़ेगा let the greatest number be A minus three D. तो आप क्या करोगे, implies greatest number is four times the least number, तो आपका ये वाला लीस्ट नंबर हो जाएगा, डिक्रीजिंग एपी जैसा हो जाएगा। चलो ठीक है, खोल पील किया तो A minus three D equal to four A plus twelve D, इधर उधर करूँगा मैं तो minus three A is equal to fifteen D, तो ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी बेटा, minus three A equal to fifteen D. अच्छा ए की वैल्यू तो मुझे ट्वेंटी पता है, सो सॉरी मैं वही सोचा खुद से भी गलती कैसे हो रही है। एक सेकंड, एक बार मैं डालता हूँ, ए की वैल्यू ट्वेंटी पता है ना, मैं twenty minus three D equal to four into twenty plus three D. ठीक है, तो twenty minus three D is equal to eighty plus twelve D. अब इधर उधर किया मैंने तो sixty is equal to fifteen D आ गया मेरा, तो डी की वैल्यू अभी भी मेरी फोर ही आ रही है। चलो ठीक है, अब देखिए अब मेरा ए पी अब क्या बन रहा है, मेरा ए पी कितना था, एक सेकंड मुझे कुछ गलती लग रही है बच्चा मेरी, एक सेकंड गाइस, हाँ ये माइनस फिफ्टीन डी हुआ है सर, ये यहाँ पे गए हैं तो माइनस फिफ्टीन डी हुआ है, तो डी की वैल्यू माइनस फोर होगी। तो ए पी क्या था, A minus three D, A minus D, A plus D और ए प्लस थ्री डी। आप वैल्यू डालोगे तो थर्टी टू, ट्वेंटी फोर, सिक्सटीन और एट आंसर आपका आ जाएगा। समझा आपको? तो देखिए बेटा ये होता है सिलेक्शन ऑफ टर्म्स। कुछ भी नहीं, आपको सिर्फ इतना सा याद रखना पड़ता है। क्या बेटा, ये भी चार मार्क क्वेश्चन है, आपको बता रहा हूँ। आपको सिर्फ इतना याद रखना पड़ता है, अगर three terms are in AP बोला तो A minus D, A, A plus D लेंगे, और अगर four terms are in AP बोला तो A minus three D, A minus D, A plus D और ए प्लस थ्री डी लेंगे। आपका बचा हुआ तो कंडीशंस वगैरह सॉल्व करना आप लोगों को बचपन से आता है, ठीक है। तो गाइस प्लीज़ ये चार तो आपने कर लिए है ना, ये वाला नहीं किया पॉज कर लीजिएगा। फिर जो होमवर्क है उसे कर लीजिएगा बेटा, आप लोगों को उसके बाहर से सिलेक्शन ऑफ टर्म्स का कोई कंसेप्ट और क्वेश्चन आने के चांसेस नहीं है, ठीक है ना। तो ये पॉज करो और इसको सॉल्व कर लो। चलिए नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं, बाय गाइस।